Hello friends, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग भी ठीक ठाक ही होंगे। और मैं हूं शशि, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जै तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ सब कितना मेरा घर वगैरह फैला हुआ है और ये बॉक्स भी खुला हुआ है। यहाँ इसमें जो है कंबल वगैरह, रजाई सब रखा जा रहा है, गर्म कपड़े। तो इसलिए अभी मेरा झाड़ू पोछा भी नहीं हुआ है। तो ये सब रखने के बाद फिर मेरा घर क्लीन होगा, उसके बाद सब साफ़ सफाई होगी। तो ये सब गर्म कपड़े और रजाई वगैरह यहाँ रखा जा रहा है। तो चलिए फिर ये सब हो जाए, उसके बाद में फिर मैं झाड़ू पोछा कर लेती हूँ और उसके बाद मैं चलती हूँ किचन में। और किचन में मुझे बनाना है आज लौकी की और प्याज की पकौड़ियाँ। तो ये देखिए मैंने प्याज कट करके रखा है और लौकी को भी मैंने कट कर लिया है। तो इधर मैं कढ़ाई में पहले लौकी का चटनी बनाऊंगी, तो इसके लिए मैं उसी की तैयारी कर रही हूँ। तो इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है, मस्टर्ड ऑयल, और उसके बाद थोड़ा सा जीरा, साबुत जीरा। और मेरे पास ना सूखी लाल मिर्च नहीं थी तो मैंने हरी वाली मिर्च ही डाल दिया इस चटनी में, तो इसलिए मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ। और इसमें मैं तीन चार कली लहसुन का डालूँगी और ये सब जब हल्का सा भुन जाएगा तो फिर मैं इसमें लौकी ऐड कर दूँगी। तो ये देखिए मैंने चटनी के लिए लौकी को काट के रखा है और ये सब अच्छे से भुन जाए फिर मैं उसमें लौकी ऐड कर दूँगी। ये देखिए, और इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी भी डाल रही हूँ कलर के लिए ज़रा सा। और ये देखिए लौकी मैंने कट करके रखा था तो वही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और ये जो है जब हो जाएगा, हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा, तो इसको ठंडा करके फिर मैं मिक्सी में इसकी चटनी बना लूँगी। और इधर मैं फिर नमक ऐड करूँगी, स्वाद अनुसार नमक। तो इसमें मैं नमक डाल रही हूँ। और ये हल्का सा सॉफ्ट होने के बाद फिर मैं इसको जो है मिक्सी में चटनी बना लूँगी ठंडा होने के बाद। तो बस और कुछ नहीं इसमें ऐड करना है। तो वही कलर के लिए मुझे लाल मिर्च पाउडर और लाल सूखी मिर्च डालना था, बट है नहीं मेरे पास, तो मैंने वही ग्रीन चिल्ली ही डाल दिया। आप लोगों के पास होगा तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इधर मैं फिर लौकी का पकौड़ी बनाने के लिए घोल तैयार कर रही हूँ, जिसमें मैंने बेसन डाला है और कुछ मसाले जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और जो है ये थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा स्पाइसी के लिए, और नमक, और इसमें मैंने थोड़ा सा किचन किंग भी ऐड किया है।
तो ये सब मिक्स हो जाएगा। ये सब मिक्स करके और मैं जो अच्छे से फेंट लूँगी। और इसमें मैं थोड़ा सा चावल का आटा भी डाल रही हूँ। ये देखिए चावल का आटा है ये। चावल का आटा डालने से गाइस ये पकौड़िया जो है ना बहुत क्रिस्पी बनता है। तो इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा चावल का आटा भी ऐड कर दी हूँ। अब मैं इसमें पानी डाल के फेंट लूँगी अच्छे से। इसको विस्कर की सहायता से फेंटना है। और ये अच्छे से फेंटना है ताकि हमारी पकौड़ियाँ जो है अच्छे से फूलें। ये देखिए मेरा धनिया पाउडर कम था तो मैं थोड़ा सा और धनिया पाउडर डाल रही हूँ। डिब्बे में ख़त्म हो गया था तो वही मैं मंगाई हूँ। तो ये सब डाल के मैं मिक्स कर लूँगी, इसका एक वेटर तैयार कर लूँगी लौकी वाला। तो इधर मैं फिर प्याज वाला जो है तैयार कर रही हूँ, जो मुझे प्याज की पकौड़ी <laughs> बनाना है उसका बैटर तैयार कर रही हूँ। तो इसमें मैंने प्याज, हरी मिर्च और जो है धनिया की पत्ती काट के रखा था। फिर उसमें मैंने बेसन डाला है जितना कि ज़रूरत था। और इसमें जो है फिर मसाले वगैरह भी है, हल्दी, धनिया और थोड़ा सा किचन किंग मसाला। और ये देखिए मैं थोड़ा सा बेसन और ऐड कर रही हूँ, मुझे कम लग रहा था। तो ये सब डालने के बाद जो है इसको भी अच्छे से मिक्स करना है। इसमें मैंने ग्रीन चिली वगैरह काट के डाला है। और इसमें भी थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट है। और ये सब मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए लौकी का चटनी मैंने मिक्सी में पीस लिया है, तो चटनी हमारी तैयार हो गई है। और मैं ये बस जो है लौकी का जो पकौड़ी बनाना है उसका भी घोल तैयार है, एक साइड मैंने रख दिया और ये प्याज वाला मैं बना रही हूँ। तो इधर मैंने कढ़ाई में ऑयल भी डाल दिया, कढ़ाई में ऑयल डाल दी हूँ ताकि ये गर्म हो जाए। ये रिफाइंड ऑयल है। और इसमें फिर मैं जो है पकौड़ी में, प्याज वाली पकौड़ी में भी थोड़ा सा चावल का आटा डालूँगी, क्योंकि चावल का आटा डालने से जो है पकौड़ियों का स्वाद बढ़ जाता है। एक्चुअली मुझे ये पकौड़ियाँ किसी के यहाँ भिजवाना भी है तो इसीलिए मैं फटाफट से बना रही हूँ। तो ये देखिए बस ये सारा मैंने मिक्स कर लिया। ये लौकी वाला घोल था और ये प्याज वाला है। तो मैं बस ये सारा मिक्स करके मैं ऐसे पहले प्याज वाली बनाऊंगी, फिर लौकी वाली बनाऊंगी। और चटनी तो तैयार ही है। तो ये बस मैं फटाफट से प्याज वाली पकौड़ी निकाल रही हूँ।
तो इधर मेरा प्याज वाला बन के तैयार हो गया था, प्याज वाली पकौड़ी, और इधर मैं लौकी वाला तैयार कर रही हूँ। तो मैं लौकी वाला भी ऐसे ही बना लूँगी। ये देखिए, लौकी जो मैंने गोल गोल काटा था, इसको इसमें डिप करके फिर डीप फ्राई कर लूँगी। इस गोल में मुझे डिप करके फिर ऐसे ही डीप फ्राई करना है। तो ये देखिए मेरा लौकी वाला भी बन के तैयार हो गया है। तो बस ऐसे ही मैं लौकी वाला भी सारी पकौड़ियाँ तैयार कर लूँगी। तो बस ऐसे ही मेरी सारी पकौड़ियाँ तैयार हो गई। और ये देखिए इधर लौकी और प्याज की पकौड़ी और टेस्टी चटनी तैयार है। और इधर देखिए मेरे दोनों बच्चे कैसे एंजॉय कर रहे हैं। दोनों जो है Lockdown में कैसे अपना खेल रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, घर को ही प्लेग्राउंड <laughs> बना के रख दिए हैं। तो कभी ये लोग कार्टून वगैरह देखते हैं, कभी खेलते भी हैं और कभी पढ़ाई भी करते हैं। तो बस इन लोगों का ऐसे ही टाइम पास हो रहा है, क्योंकि बच्चों को बाहर तो जाना नहीं है, तो अपना घर में ही ऐसे ही खेलते रहते हैं, टाइम पास करते हैं और बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। तो और बताइए गाइस, आप लोग कैसे हैं, कमेंट में ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। और मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।